तो दोस्तों सामने जो आप मंदिर जैसा गेट बना देख रहे हैं, यही है Nepal बॉर्डर। इसी को क्रॉस करके हम लोग आज जाएंगे Nepal के अंदर।
स्वागत है आपका Nepal में। और पीछे जो आप बॉर्डर देख रहे हैं, यही बॉर्डर पार करके हम लोग आ चुके हैं।
Nanpara jn पे। और दूसरी तरफ भी खड़ी है अपनी Y D M four locomotive के साथ मीटर गेज ट्रेन।
और अपने कोच का ये इंटीरियर दिखा देते हैं आपको। और ये देख लीजिए पुराने ज़माने के कोच, इस तरफ आपको सीट नहीं मिलेगी, केवल एक ही तरफ सीट मिलती है और वो भी लकड़ी का। आप लोग देख।
और दोस्तों नानपारा में अपनी ट्रेन खड़ी हुई और दूसरी ट्रेन यहाँ से निकलते हुए नानपारा जंक्शन से।
जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद होगा अच्छे होंगे। और स्वागत है आपका एक नए सफ़र में और स्वागत करते हैं आपका बहराइच के बहराइच रेलवे स्टेशन पे। तो दोस्तों आज हम आपको ले चलेंगे एक पुराने ज़माने की Metergauge train जो बहराइच से चल के नेपालगंज को जाती है। Nepal में आपको एंट्री कराएंगे, वो भी मात्र पैंतीस रुपये में। तो आइए दोस्तों आपको ले चलते हैं बहराइच से नेपालगंज। और दोस्तों हमने ये ले लिया प्लेटफॉर्म पे एंट्री और सामने खड़ी है अपनी Metergauge train, ऐतिहासिक ट्रेन जो आज के ज़माने में भी चल रही है। जहाँ तक बात करें आज के ज़माने की ब्रॉडगेज लाइन की, तो मात्र हमको लगता है यही एक ट्रेन बची होगी अपनी जो बहराइच से नेपालगंज जाती है, Metergauge train. तो आइए ले चलते हैं इसके रोमांचक सफ़र में आपको। ये छः बज के पच्चीस मिनट हो रहे हैं और छः बज के तीस मिनट पे सुबह सुबह यहाँ से चलती है अपनी Metergauge train. तो दोस्तों हम लोग आ चुके हैं प्लेटफॉर्म पे और ये हमने ले लिया है टिकट, आप लोग देख सकते हैं बहराइच से Nepalganj road. और टिकट पड़ा है हमको मात्र पैंतीस रुपये का। तो देख सकते हैं आप लोग, मात्र आप पैंतीस रुपये में बहराइच से नेपालगंज जा सकते हैं और Nepal की यात्रा कर सकते हैं और Nepal घूम सकते हैं। तो दोस्तों सामने खड़ी है अपनी Metergauge train. तो आइए इसका लोकोमोटिव दिखा देते हैं आपको और फिर ले चलते हैं आपको इसके जर्नी पे। सुबह सुबह का शानदार नज़ारा आप लोग देख सकते होंगे, ठंडी का समय है और सुबह का शानदार नज़ारा, क्या काफ़ी क्या मस्त नज़ारा है सुबह सुबह का शानदार नज़ारा। तो आइए लोकोमोटिव देख लीजिए। देख सकते हैं आप लोग हमारे पीछे में लोकोमोटिव खड़ा है, Y D M four locomotive, पुराने ज़माने का Metergauge train का देख सकते हैं। और काफ़ी शानदार पुराने ज़माने का लोकोमोटिव है। तो इसी लोकोमोटिव के साथ आज की अपनी जर्नी होने वाली है बहराइच से नेपालगंज तक। तो देख सकते हैं इसका हॉकिंग और इसकी साउंड काफ़ी अच्छी है, पुराने ज़माने की याद दिला रहा है। तो आइए बस छः बज के तीस मिनट होने वाला है और जर्नी की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों यही है अपने इज्जत नगर सेट का Y D M four locomotive जो अपने ट्रेन।
और दोस्तों अभी आपने देखा ट्रेन हॉकिंग कर चुकी है और ट्रेन डिपार्ट ले रही है। तो आइए चलते हैं और जर्नी की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों ये देख सकते हैं बहराइच से अपने ट्रेन का डिपार्चर हो चुका है अपने राइट समय छः बज के तीस मिनट से। और बच्चों को देखिए <laughs> देखने के लिए आ चुके हैं ट्रेन को अपने। सुबह सुबह का काफ़ी शानदार नज़ारा। आइए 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 महाराज। और भैया देखिए थोड़ा सा लेट हो गए और इन्होंने ले लिया एंट्री। तो ऐसे आप लोग ना करें और समय से आ जाएं स्टेशन और समय से ट्रेन पकड़ें, क्योंकि ऐसे चलती ट्रेन में यात्रा करना खतरनाक हो सकता है। तो दोस्तों सुबह सुबह का टाइम है और आप लोग नज़ारा देख सकते हैं, पीछे काफ़ी घना कोहरा है सुबह सुबह के टाइम में। और और बात करें इस ट्रेन की तो ये ट्रेन चलती है हफ्ते के सातों दिन सुबह साढ़े छः बजे बहराइच से नेपालगंज के लिए। तो आपको जब कभी नेपालगंज जाना हो या Nepal जाना हो तो आप इस ट्रेन को पकड़ सकते हैं सुबह के साढ़े छः बजे। और ये देखिए दोस्तों ज़बरदस्त कोहरा पड़ रहा है, क्योंकि ये अपना क्षेत्र पड़ता है हिमालय का तराई क्षेत्र पड़ता है, इसीलिए इधर का देख लीजिए नज़ारा कोहरे का, काफ़ी ज़बरदस्त कोहरा पड़ रहा है। और घने कोहरे को पार करते हुए अपनी ट्रेन निकल चुकी है नेपालगंज के लिए। और दोस्तों आप लोग सामने देख सकते हैं ये ट्रेन अभी भी पुराने ज़माने को सिस्टम फॉलो करते हुए चलती है। तो ये सिस्टम शायद आपको अब कहीं नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि सारे जगह बंद हो चुके हैं, केवल इसी रूट पे बस है। और दोस्तों ट्रेन अपनी अराइव होते हुए अपने फर्स्ट स्टॉपेज risiya risiya station पे अपनी ट्रेन अराइव हो रही है। देख सकते हैं सुबह सुबह लोगों का भीड़ और स्टेशन का शानदार नज़ारा।
तो देखते ही देखते छः बज के सुबह के पंद्रह मिनट हो रहे हैं और अपनी ट्रेन आ चुकी है अपने फर्स्ट स्टॉपेज रिसिया पे। तो रिसिया से अपने आप लोग देख सकते हैं अपने ट्रेन का हॉकिंग हो चुका है और अपनी ट्रेन भी निकल चुकी है, मात्र एक मिनट भी स्टॉपेज नहीं था। तो आइए चलते हैं, इसका डिपार्चर लेते हैं और चलते हैं इसके दूसरे स्टॉपेज पे। तो दोस्तों रिसिया से अपनी ट्रेन डिपार्ट करते हुए, और दोस्तों आप लोग इधर देख सकते हैं केले की खेती इधर बहुत ज़्यादा हो रही है। मटेरा, यहाँ पे स्कूली बच्चे ज़्यादा हैं सब। और ट्रेन अपनी मटेरा पे अराइव होते हुए। तो दोस्तों बहराइच से पच्चीस किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद हम लोग आ चुके हैं अपने सेकंड स्टॉपेज मटेरा पे। और यहाँ पे अपनी ट्रेन आई है। यहाँ पे आने का अपनी ट्रेन का टाइमिंग था सात बज के पंद्रह मिनट पे, लेकिन ट्रेन आई है साढ़े सात बजे, क्योंकि सिग्नल में कुछ मैनुअली दिक्कत आ गई थी, इसीलिए इस ट्रेन वहाँ पे आउटर पे थोड़ी रुक गई थी, इसकी वजह से थोड़ा सा लेट हुआ। बाकी अपनी ट्रेन सही है और सही टाइमिंग पे चल रही है। तो ये मटेरा हॉल्ट पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे स्कूली बच्चे काफ़ी ज़्यादा बोर्ड किए हैं ट्रेन को। तो चलिए मिलते हैं इसके नेक्स्ट स्टॉपेज पे और दिखा देते हैं अपने ट्रेन का डिपार्चर। और ये देखिए दोस्तों, अपने ड्राइवर साहब को, पायलट को टोकन मिल गया है और टोकन दे दिया है। टोकन लेते ही अपनी ट्रेन अब निकल जाएगी नेक्स्ट स्टॉपेज के लिए। और ट्रेन का हॉकिंग हो और ट्रेन का हॉकिंग हो गया है। और ये देखिए हरी झंडी भी दिखा दी है पायलट ने और ट्रेन निकल चुकी है। और ये देखिए दोस्तों मटेरा से अपनी ट्रेन डिपार्ट लेते हुए।
और दोस्तों आपको इस तरह का ट्रैक साउंड शायद आपको अब ना सुनने को मिले, क्योंकि इस तरह के इंजन अब चलने बंद हो चुके हैं। तो इस तरह का ट्रैक साउंड आपको शायद ना सुनने को मिले। काफ़ी प्यारा ट्रैक साउंड। तो दोस्तों ट्रेन अपनी अराइव होते हुए नानपारा जंक्शन पे, और दूसरी तरफ भी खड़ी है अपनी Y D M four locomotive के साथ Metergauge train जो नेपालगंज से चलकर बहराइच को जाती है। और ये देखिए रिंग लेते हुए अपने स्टेशन के कर्मचारी। और दोस्तों नानपारा में अपनी ट्रेन खड़ी हुई और दूसरी ट्रेन यहाँ से निकलते हुए नानपारा जंक्शन से।
तो दोस्तों समय हो रहा है आठ बज के पाँच मिनट और अपनी ट्रेन आ चुकी है नानपारा जंक्शन पे। और पीछे आप अपने फूड प्लाजा देख रहे हैं, रे, रेल आहार। यहाँ पे आप कुछ भी खाने पीने का आइटम आपको मिल जाएगा। और यहाँ से नानपारा जंक्शन इसलिए क्योंकि यहाँ से एक लाइन अपनी मैलानी की तरफ जाती है, इसीलिए जंक्शन पॉइंट भी है। और यहाँ पे अपनी ट्रेन का मतलब रुकने का टाइमिंग आधे घंटा था, लेकिन ट्रेन मतलब काफ़ी लेट आई है क्योंकि पीछे आउटर पे काफ़ी देर खड़ी रह गई थी, तो ट्रेन अपनी लेट आई है, इसीलिए बस पाँच मिनट रुकने वाली है। तो दोस्तों नानपारा से अपनी ट्रेन डिपार्च करते हुए और दोस्तों ये देख लीजिए, हम लोग आ चुके हैं ट्रेन के अंदर और अपने कोच का ये इंटीरियर दिखा देते हैं आपको। और ये देख लीजिए पुराने ज़माने के कोच, इस तरफ आपको सीट नहीं मिलेगी, केवल एक ही तरफ सीट मिलती है और वो भी लकड़ी का। आप लोग देख सकते हैं सारा चीज़ पुराने ज़माने की ट्रेन, पुराने ज़माने की चीज़ें। आपने शायद ही कभी ऐसे कोच में सफ़र किया होगा, क्योंकि आजकल ये कोच चलने तो बंद हो गए हैं, काफ़ी वर्ष पहले ही बंद हो चुके हैं। अब तो सब गद्दी वाली सीटें आ चुकी हैं। बाकी यही है पुराने ज़माने का इंटीरियर और डिज़ाइन। एक चीज़ इसमें दिक्कत है कि इसको साफ सफाई नहीं किया जाता है, तो ये चीज़ इसमें काफ़ी दिक्कत है। और इसमें आपको लेटरिन बाथरूम की भी सुविधा मिल जाएगी। बाकी यही है अपने कोच का इंटीरियर और डिज़ाइन। तो आइए चलते हैं बाबागंज। तो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं अपने चौथे हॉल्ट बाबागंज पे, और यहाँ से जो Nepal की दूरी है मात्र सात किलोमीटर रह जाती है। तो चलिए अपने ट्रेन का हॉकिंग हो गया है और आइए इसका डिपार्चर दिखा देते हैं, फिर मिलते हैं आपसे सीधे नेपालगंज में। ट्रेन अपनी डिपार्च करती हुई बाबागंज से।
Nepalganj road. और इसी के साथ अपनी ट्रेन Nepalganj road पे अराइव होते हुए। तो फाइनली दोस्तों अपनी ट्रेन आ चुकी है Nepalganj road पे और यहीं पे ख़त्म हो जाती है अपनी और इस ट्रेन की जर्नी। तो आइए अब यहाँ से आपको ले चलते हैं बॉर्डर क्रॉस करके Nepal और वहाँ का दिखाते हैं कुछ सीन, और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। तो दोस्तों सामने जो आप मंदिर जैसा गेट बना देख रहे हैं यही है Nepal बॉर्डर। इसी को क्रॉस करके हम लोग आज जाएंगे Nepal के अंदर। इसको Rupaidiha Nepal बॉर्डर बोला जाता है क्योंकि यहाँ पे Rupaidiha का मार्केट है, इसीलिए Rupaidiha Nepal बॉर्डर। तो दोस्तों welcome to Nepal, स्वागत है आपका Nepal में। और पीछे जो आप बॉर्डर देख रहे हैं यही बॉर्डर पार करके हम लोग आ चुके हैं Nepal में। और यहाँ से आप भी आ सकते हैं Nepal के अंदर और यहाँ पे कोई भी आईडी की ज़रूरत नहीं पड़ रही है, लेकिन आप अपना आईडी साथ में रखेंगे तो अच्छा रहेगा क्योंकि आधार कार्ड वगैरह हो सकता है चेक हो, लेकिन यहाँ पे हम लोग से कोई भी आईडी नहीं मांगेंगे। तो चलिए Nepal का आपको टूर करवा देते हैं।